बंगाल बीजेपी के अध्यक्ष दिलीप घोष इस बीच पूजा पाठ करते हुए नजर आए हैं। आपको वो तस्वीरें दिखाते हैं, सिर्फ बंगाल की बात नहीं है, असम पर भी abp न्यूज की नजर है, जहां सैंतालीस सीटों पर आज मतदान होना है, शुरू हो चुका है। इनफैक्ट लंबी लंबी कतारें देखी जा रही है और ये देखिए घोष बाबू सुबह सवेरे पहुंच गए हैं दर्शन करने के लिए। ये इस बार का बीजेपी का बड़ा कार्ड भी है। हिंदुत्व एक बड़ा मुद्दा जिस पर बीजेपी पश्चिम बंगाल में चुनाव लड़ रही है, उसके इतर बहुत सारे वो मुद्दे हैं जिसे ममता बनर्जी कह रही हैं कि इस बार ये काम नहीं आएंगे, बीजेपी को हर बार बचाते हैं, इस बार बचा नहीं पाएंगे। और चैलेंज करती हुई अमित शाह की पूरी टीम, मोदी की पूरी टीम पश्चिम बंगाल में नजर आ रही है। दिलीप घोष को इस वक्त आप देख रहे हैं पूजा अर्चना करते हुए। आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है बीजेपी के लिए, क्योंकि पश्चिम बंगाल में जो प्रदर्शन लोकसभा चुनावों में हुआ, अब उससे आगे जाने का चैलेंज बीजेपी के सामने है। दूसरी तरफ ममता बनर्जी के पास अपनी पारी को आगे बढ़ाने का चैलेंज, और ये टक्कर बहुत कड़ी है। इस बीच हिंसा की भी तस्वीरें और हिंसा की भी खबरें आने लगी हैं। वहां पूर्वी मिदनापुर में, पोताशपुर में टीएमसी और बीजेपी के कार्यकर्ताओं में झड़प हुई। सब इंस्पेक्टर जब बीच बचाव के लिए बीच में पहुंचे तो उन पर बम से हमला कर दिया। लेकिन असम से लेकर बंगाल तक मतदान शुरू हो चुका है और इस बीच ये तस्वीरें आप दिलीप घोष की देख रहे हैं, जो शक्ति पूजा करने के लिए शिव आराधना में नींद दिखाई दिए हैं सुबह सवेरे अपने कार्यकर्ताओं के साथ, अपने चाहने वालों के साथ। और दूसरी तरफ इससे कुछ देर पहले जब abp न्यूज संवाददाता मनोज्ञा लोईवाल से उन्होंने बात की तो उन्होंने साफ तौर पर यह कहा था कि प्रशासन हमारी सुनवाई नहीं कर रहा है, हमारे फोन नहीं उठा रहा है, अगर हिंसा होती है तो हम भी पीछे नहीं रहने वाले हैं। उधर असम में भी आप जानते हैं सैंतालीस सीटों पर मतदान शुरू हो चुका है। असम में भारी संख्या में लोग मतदान करने के लिए पहुंच रहे हैं। बीजेपी का मतदान पर क्या अरमान है, ये असम के दिग्गज मंत्री हेमंत बिश्व शर्मा बता रहे हैं। उनसे बात की है मेरी सहयोगी प्रतिमा मिश्रा ने।
असम में बीजेपी के कद्दावर नेता हिमंत बिस्वा शर्मा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। पहले चरण को लेकर बीजेपी को क्या उम्मीदें हैं, क्योंकि ये एक ऐसा चरण है जिसको लेकर कहा जा रहा है कि बीजेपी ने अगर यहाँ बढ़त बना ली तो उसे कोई नहीं हरा सकता।
लास्ट ईयर यही जो सीट था उसमें हमारा 35 सीट्स था आउट ऑफ 47। मेरा अपना अनुमान है कि 39 से 41 तक हमको मिल जाएगा।
इस बार कांग्रेस जिस तरीके से सीए के मुद्दे को असम में उठा रही है, क्या वो आपको नुकसान पहुंचाएगा और क्या वाकई कांग्रेस उसको भुना पाएगी इस चुनाव में? आपको लगता है वो इतना बड़ा मुद्दा है कि सरकार बदल जाए?
नहीं, पहला ऐसा था कि एक लिमिटेड अपील था सीए का, Pre Covid, but post Covid वो मुद्दा नहीं रहा। किसलिए लोग अभी सीए का मतलब क्या है, मतलब लोग और आंदोलन करेगा, लोग अभी आंदोलन से डर रहा है। किसलिए लोगों को कम से कम एक साल दो साल का स्टेबल बिजनेस चाहिए। तो इसलिए लोग कोई बात जो निराशा का बात है लोग सुनना नहीं चाहते हैं।
तो अब इस अलायंस पर अगर हम आ जाएं, सिर्फ मौजूदा समय में ये अलायंस, इस पर आप क्या कहेंगे, ये क्या मजबूत है?
हमारा जो <clears throat> सेकेंड और थर्ड फेज का चुनाव होगा, छः सात सीटों का नुकसान होगा, लेकिन कांग्रेस का खाते में जो आ, उस वर्ग का बिना जो मेजोरिटी वर्ग का सीट था वो सीट कांग्रेस का हाथ से निकाल जाएगा। तो कुल मिला के इवन आउट करने का बाद बीजेपी का कोई नुकसान नहीं होगा, यूडीएफ का भी गेन होगा, बीजेपी का भी गेन होगा और सारा खेल में कांग्रेस का लॉस होगा।
और सीए को लेकर कहीं ना कहीं मन में डाउट होता है कि बाहर से लोग आ जाएंगे, तो क्या आपको लगता है कि वो कहीं ना कहीं साइलेंट वोटर के तौर पे नुकसान?
जो यही बात हुआ कि ये लोग समझाया था लोगों को कि सीए का कारण बाहर से लोग आया आएगा, एक साल में लोगों ने देखा एक भी नहीं आया। तो इसीलिए अभी जो सीए का बात करता है ये लोग को बात लोग सुनना नहीं चाहते।
मेरा आखिरी सवाल है, ऐसा कहा जा रहा है कि केंद्र में अमित शाह और नॉर्थ ईस्ट में हिमंत बिस्वा शर्मा, मुख्यमंत्री पद के दावेदार को लेकर बीजेपी में कोई सफाई नहीं, क्या हिमंत बिस्वा शर्मा मुख्यमंत्री होंगे?
देखिए, बीजेपी में मुख्यमंत्री कौन बनेगा इसका निर्णय आप भी जानते हैं, पार्लियामेंट्री बोर्ड जहां प्रधानमंत्री खुद स्वयं उपस्थित रहता है। तो इतना बड़ा लेवल में जो डिसीजन होगा इसका बारे में मुझको सोचने से क्या फायदा है, आप बताइए।
कैमरा पर्सन राजेश कुमार के साथ प्रतिमा मिश्रा, ABP news.
ABP news आपको रखे आगे।